A very good morning to all of you. आज है 10 मार्च और 10 मार्च 2021 के Haryana Current Affair इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। स्टार आईक्यू पे अगर आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कल आपसे सवाल पूछा था, उसका सही जवाब क्या होगा। हाल ही में हरियाणा सरकार ने किस जिले में पशु विज्ञान केंद्र खोलने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर था सिरसा और भिवानी, यानी कि ए और बी ऑप्शन बिल्कुल ओके था इसका हमारा। आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा? हाल ही में हरियाणा के किस जिले में हरियाणा वुमेन ओपन 2021 का शुभारंभ किया गया है? हरियाणा वुमेन ओपन जो है ये ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के थ्रू जो है इसे शुरू किया गया है और इसे रिसेंटली स्टार्ट किया गया है गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट के अंदर, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। सात दिन तक ये जो है टूर्नामेंट चलेगा और इस टूर्नामेंट में जो है हमारे पूरे भारत के इक्कीस राज्यों के उच्च स्तरीय खिलाड़ी जो है वो इसमें हिस्सा लेने वाले हैं। और एक बात और याद रखिएगा, इसका शुभारंभ जो है ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के द्वारा ही किया गया है और किसने किया है? भाजपा जिला अध्यक्ष गार्गी कक्कड़ ने और करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष सूरजपाल अम्मू ने। अब यहाँ पे ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन का जिक्र है तो इसके अध्यक्ष का नाम अनिल जैन है और इसकी स्थापना हुई थी मार्च उन्नीस सौ बीस के अंदर। जिक्र तो गुरुग्राम का भी हुआ है, मैप में देखिएगा गुरुग्राम। गुरुग्राम की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, क्षेत्रफल बारह सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर, विधानसभा क्षेत्रों में गुरुग्राम, पटौदी, सोहना और बादशाहपुर का नाम आता है। उपनामों में बहुत सारे उपनाम हैं, जैसे साइबर सिटी है, सपनों की सिटी है, सौर ऊर्जा का हब है, गुरु द्रोणाचार्य का गांव, कॉल सेंटर ऑफ कैपिटल, भारत की मॉल सिटी, इलेक्ट्रॉनिक सिटी, अमीरों की नगरी और मिलेनियम सिटी भी इसे कहा जाता है। आज का अगला क्वेश्चन हमारा क्या होगा कि हाल ही में गूगल ने हरियाणा समेत कितने राज्यों में एक लाख महिला एग्री श्रमिक, सर एग्री श्रमिक क्या होते हैं? देखिएगा एग्री श्रमिक बेसिकली वो होते हैं, एग्री वर्कर्स उन्हें कहते हैं जो खेती बाड़ी करते हैं। और फॉर एग्जांपल से आप आसाम में जाइएगा तो बहुत सारी महिलाएं आपको जो है वो चाय के पत्ते तोड़ते मिलेगी, ठीक है। आप बिहार साइड जाइए, यूपी साइड जाइए, बहुत सारी महिलाएं आपको वहाँ पे जो है वो चावल लगाती मिलेगी। इवन पश्चिम बंगाल साइड भी बहुत सारे, आप दक्षिण राज्यों में जाइएगा, आंध्र प्रदेश साइड या तेलंगाना कर्नाटका साइड, तो वहाँ पे बहुत सारी महिलाएं जो है वो तंबाकू के पत्तों से बीड़ी बनाती मिलेगी। इधर झारखंड साइड भी यही हाल है। तो ऐसे जो एग्री श्रमिक है, जो एग्री वर्कर्स है, इनको यूं कहिएगा ट्रेनिंग देने के लिए था कि आने वाले जमाने में जो है लेटेस्ट टेक्निक के साथ में जो है वो खेतीबाड़ी कर सके। इसके लिए गूगल ने रिसेंटली जो है वो पांच लाख डॉलर अनुदान देने की घोषणा की है छह राज्यों को। कितने राज्यों को जी? छह राज्यों को। इसमें में हरियाणा भी इंक्लूडेड है भाई। छह कौन कौन से हैं? एक तो है बिहार, एक है हिमाचल प्रदेश, एक है हरियाणा, एक है राजस्थान, एक है उत्तराखंड और एक है यूपी। इनको जो है डिजिटल फाइनेंस एजुकेशन, ठीक है, मतलब एक तो डिजिटल एजुकेशन देना, एक इनको वित्तीय सहायता भी देना के साथ साक्षरता पे ये दोनों चीज अप्लाई करना। इसीलिए जो है एक लाख महिला एग्री श्रमिकों को ट्रेनिंग देने के लिए नासकॉम फाउंडेशन, ये फाउंडेशन इसको मिला है, ये काम करेगा ट्रेनिंग देने का, लेकिन गूगल ने इसको पैसे दे दिए। कितने दे दिए भाई? पांच लाख, ठीक है ना, पांच लाख डॉलर दे दिए। गूगल डॉट ओ आर जी अनुदान देने की घोषणा हुई है। अभी एक बात और याद रखिएगा, रिसेंटली जो है गूगल ने वुमेन विल नाम का एक इवेंट भी लॉन्च किया है, फीमेल को ही जो है आगे ले जाने के लिए, या उनकी यूं कहिएगा उनको आपका बिजनेस में ज्यादा भागीदारी दिखाने के लिए, ठीक है। और ये वुमेन विल जो है एक वेब पोर्टल है जो तकरीबन 10 लाख वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप जो है उनमें बहुत ज्यादा बेनिफिट करेगा। यूं कहिएगा जो गांव की महिलाएं हैं ना, एक मिलियन गांव की महिलाएं हैं, उनको बिजनेस में भागीदारी लाने के लिए या उनको बिजनेस सिखाने के लिए, स्टार्टअप देने के लिए वुमेन विल इवेंट शुरू किया है गूगल ने 8 मार्च को। गूगल का जिक्र कर रहा हूं मैं तो गूगल के सीईओ का नाम सुंदर पिचाई है। गूगल की मदर कंपनी का नाम अल्फाबेट है और अल्फाबेट इंक के सीईओ भी सुंदर पिचाई है। गूगल की स्थापना 4 सितंबर उन्नीस सौ अठानवे को हुई थी। कैलिफोर्निया के अंदर जो है इसका हेडक्वार्टर है ही अमेरिका के अंदर। इसके संस्थापक का नाम लैरी पेज और सर्जी ब्रिन है, याद रखिएगा आप लोग। अच्छा, जिक्र तो यहाँ पे नैस्कॉम का भी है, तो नैस्कॉम की बात करें हम लोग तो इसकी स्थापना हुई थी कब? 1988 को हुई थी। बढ़ते हैं आगे, हरियाणा में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत राशन डिपो अलॉट किए जाएंगे? तो महिलाओं के लिए स्पेशली 33% जो है राशन डिपो अलॉट किए जाएंगे। ये घोषणा अभी हाल ही में हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने की है, ठीक है। हरियाणा देश का पहला राज्य बन गया है जहां राशन कार्ड धारकों को मोबाइल डिपो के माध्यम से घर द्वार पर राशन उपलब्ध करवाया जाएगा। और इसकी प्रक्रिया की शुरुआत कहां से कर दीजिए? फरीदाबाद से हो भी चुकी है। और भारत सरकार की one nation one ration scheme का भी अभियान चलाया गया है। एक करोड़ बाईस लाख लोगों का आधार नंबर जो है वो राशन कार्ड लेने वालों के साथ में लिंक भी कर दिया गया है, ठीक है। तो इतनी बातें आप लोगों को याद रखनी है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से, ठीक है। एक करोड़ बाईस लाख लाभार्थी आधार से लिंक हो गए हैं, ठीक है। और महिला दिवस पे डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने विधानसभा में इसकी घोषणा की है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन होगा कि हाल ही में शिक्षा विभाग ने किस विषय के छात्राओं की तर्ज पर अब छात्राओं को निशुल्क परिवहन सुविधा लाभ देने का जो है वो फैसला किया है? किस विषय के तर्ज पे ही? साइंस विषय के तर्ज पे, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा।
छात्रा परिवहन सुरक्षा योजना की तर्ज पे जो है अब विज्ञान संकाय की पढ़ाई करने वाले राजकीय विद्यालयों के छात्रों को अब शिक्षा विभाग की तरफ से फ्री में जो है परिवहन की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। ठीक है, विज्ञान विषय की पढ़ाई करने वाले सभी छात्रों को किलोमीटर के हिसाब से किराया दिया जाएगा और ग्रामीण छात्रों को परिवहन सुरक्षा योजना के तहत घर से स्कूल आने के लिए चार रुपए प्रति किलोमीटर दिए जाएंगे। अरे वाह, कितनी गजब की बात कर दी हरियाणा ने तो। भाई आप स्कूल जाएंगे, एक तो आपको फ्री में तो जाना ही जाना है, ठीक है, मतलब आपका बस में किराया तो लगेगा ही लगेगा नहीं, लेकिन ऊपर से इंपॉर्टेंट बात है कि आप जितने किलोमीटर चल के आए आपको पर किलोमीटर के लिए चार रुपए भी मिलेंगे। ठीक है, अरे वाह क्या बात है भाई, गजब की बात हो गई ये तो। ठीक है, चलो अच्छी बात है ये तो। और इसके लिए छात्राओं की उपस्थिति 60% या इससे अधिक अनिवार्य है। हाँ, अटेंडेंस 60% से ज्यादा होनी बहुत जरूरी है। और किसी छात्र के घर से स्कूल 8 किलोमीटर दूर है तो उसे 16 किलोमीटर के लिए आ, के लिए चार रुपए के हिसाब से हर महीने 25 दिनों के लिए 1600 रुपए जो है वो मिलने वाले हैं। अरे वाह क्या बात है। 6 किलोमीटर की दूरी के लिए 600 मिलेंगे, 8 किलोमीटर के लिए 800 मिलेंगे, 10 के लिए 1000, 12 के लिए 1200, 14 के लिए 1400 रुपए का भुगतान किया जाएगा। गजब की बात है भाई बच्चों के लिए तो। स्पेन के कैस्टेलन डे ला प्लेना में आयोजित 2021 बॉक्सम एलीट इंटरनेशनल टूर्नामेंट में हरियाणा के किस खिलाड़ी ने पुरुषों के तिरसठ किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? तो हरियाणा के खिलाड़ी है मनीष कौशिक, इन्होंने जो है वो गोल्ड मेडल जीता है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। वैसे भारत ने टोटल इसमें जो है 10 पदक जीते हैं, एक तो गोल्ड जीता, 8 इसमें सिल्वर जीते और एक इसमें कांस्य जीता है। ये टूर्नामेंट 1 मार्च से 7 मार्च 2021 को हुआ था और इसमें 17 देशों के 127 मुक्केबाजों ने जो है वो इसमें हिस्सा लिया था। और इस टूर्नामेंट का आयोजन करवाया था स्पेनिश बॉक्सिंग फेडरेशन के द्वारा। और इसमें जो है 6 बार की विश्व चैंपियन जो मैरी कॉम है ना, एमसी मैरी कॉम, इन्होंने 51 किलोग्राम भार वर्ग में महिलाओं के जो है वो मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीता। भाग लेने वाले देश कौन-कौन से थे? जैसे बेल्जियम है, चिली है, डेनमार्क है, इक्वाडोर, फ्रांस, भारत, इटली, इन जैसे देशों ने जो है इस टूर्नामेंट में भाग लिया था। सर भारत के कौन-कौन से खिलाड़ी थे और इनको कौन-कौन से पदक मिले थे ये देख लीजिएगा। मनीष कौशिक है, इनको तिरसठ किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण मिला। जैस्मिन को जो है रजत मिला था महिलाओं के सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में। सिमरन कौर बात को जो है महिलाओं के 60 किलोग्राम भार वर्ग में रजत मिला। पूजा रानी को 75 किलोग्राम में रजत मिला। मोहम्मद को जो है वो सत्तावन किलोग्राम में रजत मिला। विकास कृष्ण को भी रजत मिला, आशीष को भी रजत, सुमित सांगवान को भी रजत, सतीश कुमार को भी रजत और एमसी मैरी कॉम को कांस्य पदक मिला महिलाओं के इक्यावन किलोग्राम भार वर्ग में। मनीष कौशिक हरियाणा में कहाँ के हैं जी? ये देवसर के रहने वाले हैं, भिवानी के रहने वाले हैं। 11 जनवरी 1996 को जो है इनका जन्म हुआ था।
बॉक्सम क्या है? ये एक अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है जो कि 1976 से ही आयोजित करवाया जा रहा है। इस टूर्नामेंट को स्पेन के कई शहर जैसे कि जारागोजा, ला कोरुना, सेविला, विगो, यहाँ पे जो है इसका आयोजन करवाया जाता है। और बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है ना, इसके अध्यक्ष भी आपको पता होने चाहिए, अजय सिंह है। अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि हाल ही में हरियाणा सरकार ने किस जिले में राजकीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की है? तो हरियाणा सरकार ने नूंह के अंदर जो है राजकीय विश्वविद्यालय यानी कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जो है वो खोलने की घोषणा की है। ए ऑप्शन सही है। इसकी घोषणा शिक्षा मंत्री कंवर पाल ने की है, ठीक है। और इसकी जो है 21 स्टेट यूनिवर्सिटी और एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी स्थापित होने की भी जानकारी दी है इसी के साथ हरियाणा ने, ठीक है। हरियाणा के जो ये आपके शिक्षा मंत्री है, इन्होंने ही, इनका नाम है कंवरपाल गुज्जर और ये आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है कंवरपाल गुज्जर। जिक्र नूंह का करिएगा। स्थापना 4 अप्रैल 2005 को, क्षेत्रफल 1507 वर्ग किलोमीटर, विधानसभा क्षेत्रों में नूंह, फिरोजपुर और पुन्हाना का नाम आता है। और भारत के पहले कंट्री क्लब के लिए जाना जाता है। और इसमें एक आपके तावड़ू भी एक जगह है जो भी कई बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है। अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि हरियाणा में पहली बार किस जिले में प्लास्टिक कचरे से सड़क बनाई जाएगी? तो प्लास्टिक कचरे से सड़क बनाई जाएगी हरियाणा में पहली बार सिरसा जिले के अंदर, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। प्लास्टिक कचरे से सिरसा के डबवाली में जो है वो सड़क बनाई जाएगी, 12 फीट चौड़ी होगी और 18 फीट जो है 12 फीट चौड़ा जो रोड है उसको 18 फीट किया जाएगा, यूं कहिएगा आप लोग, जो वर्तमान में 12 फीट है उसको 18 फीट कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये एक नैनो टेक्नोलॉजी से बनाई जाएगी इसे, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पे खर्चा कितना आएगा जी? इस पे खर्चा आएगा 1427.86 करोड़ आएगा। कितनी लंबी सड़क बनाई जाएगी? तकरीबन तकरीबन 23.9 या यूं कहिएगा 24 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जाएगी। अब जिक्र सिरसा का हुआ है तो सिरसा के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। सिरसा को मैप में देखिएगा, ये रहा सिरसा। सिरसा की स्थापना 1 सितंबर 1975 को, क्षेत्रफल 4270 वर्ग किलोमीटर। विधानसभा क्षेत्रों में कालावाली, डबवाली, रानिया, ऐलनाबाद और सिरसा का नाम आता है, याद रखिएगा आप लोग। उपनामों में संतों की नगरी, हरियाणा की वन नगरी, हरियाणा की साहित्यिक नगरी और उद्योगों में हंटर जीप उद्योग भी प्रसिद्ध उद्योग है यहाँ का। अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि संस्कृत भाषा को डिजिटल प्लेटफॉर्म देने के लिए हाल ही में किसने अपने नाम से यूट्यूब चैनल शुरू किया है? तो संस्कृत भाषा को डिजिटल प्लेटफॉर्म देने के लिए अभी हाल ही में हरियाणा संस्कृत अकादमी ने हरियाणा संस्कृत अकादमी ने अपना यूट्यूब चैनल जो है वो शुरू किया है। बी ऑप्शन सही रहेगा इसका हमारा। संस्कृत अकादमी का मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया है। इस अकादमी के निदेशक का नाम है डॉक्टर दिनेश शास्त्री है, ठीक है। इन्होंने संस्कृत भाषा को जो है आगे ले जाने के लिए ये एक यूट्यूब चैनल शुरू कर दिया। और हरियाणा सरकार ने 11वां संस्कृत विश्वविद्यालय कैथल में स्थापित किया है, ये बात भी आप याद करिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। यानी कि विद्यार्थियों को संस्कृत सीखने के लिए हरियाणा से बाहर नहीं जाना पड़ेगा, ठीक है।
और ये यूट्यूब चैनल है, साथ ही साथ भाई आप स्टार आईक्यू को भी सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, ठीक है। ऐसे सब्सक्राइब का बटन आप क्लिक करके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ध्यानचंद राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित भारतीय एथलीट ईशर सिंह देओल का हाल ही में कितने वर्ष की आयु में चंडीगढ़ में निधन हो गया? ध्यानचंद राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित भारतीय एथलीट ईशर सिंह देओल का अभी हाल ही में निधन हुआ है, ठीक है। और ईशर सिंह का निधन हुआ है इक्यानवे वर्ष की उम्र में, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ साठ तक शॉटपुट और डिस्कस थ्रो में इन्होंने प्रमुख रूप से भाग लिया था। चंडीगढ़ में इनका निधन हुआ है। सात सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को पंजाब के लुधियाना के रंगवाल में इनका जन्म हुआ था। उस टाइम पे हरियाणा पंजाब खैर एक ही था, लेकिन हरियाणा की मांग तो उठ ही रही थी। लगातार तीस सालों तक इन्होंने पंजाब एथलीट एसोसिएशन के महासचिव के रूप में काम भी किया है। भारतीय एथलीट महासंघ के उपाध्यक्ष और चयन समिति के सदस्य के रूप में भी काम कर चुके हैं। इनको दो हज़ार नौ में उस समय की राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने खेल के प्रति आजीवन योगदान के लिए ध्यानचंद राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित भी किया था। और उन्नीस सौ इक्यावन में देश और राज्य के लिए कई सारे पदक जीते हैं इन्होंने। उन्नीस सौ चौवन में इन, उन्होंने मनीला फिलीपींस में जो है दूसरे एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीता था। अंतर्राष्ट्रीय एथलीट मीट उन्नीस सौ सत्तावन में शॉटपुट में छियालीस फीट ग्यारह दशमलव दो इंच का एक नया एशियाई रिकॉर्ड भी इन्होंने बनाया था। उन्नीस सौ बयासी में पहले एशियाई दिग्गज एथलीट मीट में गोल्ड मेडल जीता था सिंगापुर में, जिसे आयोजित किया गया था। तो काफी सारी उपलब्धियां हैं इनके नाम पे और आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है ईशर सिंह देओल जो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। इतने ही थे आज के क्वेश्चन। और आप लोगों के लिए क्वेश्चन क्या रहेगा कि हाल ही में हरियाणा सरकार ने अनाथ बच्चों को संरक्षण और आश्रय देने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? हरिहर, हरियाणा आश्रय योजना, हरियाणा संरक्षण योजना, उपरोक्त सभी। बताइए विस्तार से इसके बारे में। कल फिर हाजिर होता हूं लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक stay happy, stay healthy, thank you so much.